इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे जब हम ज़ेरोधा में ट्रेडिंग करते हैं, हमारी ट्रेडिंग ख़त्म हो जाती है, उसके बाद हमारे सामने जो हमारे पैसे हमारे अकाउंट में ऐड होने होते हैं वो डिलीवरी मार्जिन में फंस जाते हैं। बेसिकली बहुत सारे लोगों के केस में ऐसा होता है एंड यहाँ पर जो पैसा है, चाहे लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो, उसको हम देखकर घबरा जाते हैं, हमारा पैसा डूब गया ऐसा लगता है। तो इस वीडियो में मैं आपको डिलीवरी मार्जिन के बारे में बताऊंगा एंड इसको एक्सप्लेन करेंगे, तो आपको इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है एंड थोड़ी बहुत भी वीडियो हेल्पफुल लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हाँ, तो होता क्या है कि जब हम आ, ट्रेडिंग करते हैं तो डिलीवरी मार्जिन में हमारा पैसा अटक जाता है। यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं या फिर देख सकते हैं डायरेक्ट लाइव है। यहाँ पर हमारे बीस हज़ार पचहत्तर रुपीज़ डिलीवरी मार्जिन में दिखा रहा है। तो ये पैसे आपके डूबे नहीं हैं, ये पहले आपको कंफर्म कर देता हूँ। जो ये जो पैसा है आपका डिलीवरी मार्जिन का वो आपको अगले दिन मिल जाएगा, ठीक है ना। अगले दिन जब अगली सुबह आती है सात बजे के बाद, जब इनका अपडेट होता है सात साढ़े सात बजे, तो उस समय ये डिलीवरी मार्जिन वाला पैसा आपके खाते में ऐड कर दिया जाएगा। अब जब हम ट्रेडिंग करते हैं, चाहे आपका लॉस हुआ हो चाहे आप प्रॉफिट में हो, जो भी आपका लॉस हुआ है जो भी आपका प्रॉफिट हुआ है वो ज़ेरोधा हमें दे देता है। मतलब अगर प्रॉफिट हुआ हो तो हमारे अकाउंट में जोड़ देता है। लेकिन वो शुरुआत में हुआ करता था, अब ज़ेरोधा ने जो नया अपडेट लाया है उसके हिसाब से अब ज़ेरोधा ये करता है, जो जितना भी हमें प्रॉफिट हुआ हो उसमें से ट्वेंटी परसेंट डिलीवरी मार्जिन में लगा देता है एंड बचा हुआ अस्सी प्रतिशत हमें यहाँ पर यूज़ करने के लिए दे देता है, यानी कि बची हुई दिन में ट्रेडिंग करने के लिए आपको दे देता है। हाँ, तो कुल मिलाकर आपका जो बीस प्रतिशत है वो डिलीवरी मार्जिन में लगा दिया जाता है, जो कि आपको पैसा अगले दिन मिलता है। अब ये डिलीवरी मार्जिन में पैसा क्यों लगाते हैं वो समझते हैं। तो बेसिकली ज़ेरोधा का ये मानना है, अगर आपसे थोड़ा बहुत मतलब ये बीस प्रतिशत उनके पास लिया जा रहा है तो उनके पास एक रिकॉर्ड रहता है कि आपने उस दिन प्रॉफिट कितना किया था या फिर प्रॉफिट किया था एंड कितना किया था, तो उसका बीस प्रतिशत वो अपने पास सिर्फ उसी दिन के लिए रखते हैं, ठीक है ना। मतलब ऐसा नहीं है कि आपका पैसा डूब गया, नहीं, आपका पैसा अगले दिन आपको साढ़े सात आठ बजे तक मिल जाता है डिलीवरी मार्जिन का। I hope आप समझ गए होंगे कि आपका पैसा वो है कहीं नहीं गया, बीस प्रतिशत यहाँ पर दिखाता है आपको, बाकी अस्सी प्रतिशत मिल गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब हो सके तो कर लीजिएगा, क्योंकि टेक की वीडियोस हमारे चैनल के थ्रू आपको मिल सकेगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।